नमस्कार, आज हम बात करने वाले हैं कुंडली को एनालाइज कैसे करना है, क्योंकि 98% लोग नहीं जानते कि how to use their horoscope in your life. अब यहाँ पर सबसे बड़ी समस्या ये आती है कि कुंडली को एनालाइज करने के लिए केवल हमें अपनी कुंडली के जो नाइन प्लैनेट्स हैं, नौ ग्रह जो हैं, उनको चेक करना होता है कि कौन सा ठीक है और कौन सा खराब है और उसको कैसे ठीक रखना है, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये है। तो हमारी जो लगन कुंडली होती है वो हमारे एक तरह से मकान की नींव होती है। नींव जितनी मजबूत होगी उतनी बड़ी बिल्डिंग आप उस पर बना पाएंगे। तो उसको कैसे ठीक रखना है उसके लिए बर्थ चार्ट को समझना जरूरी है एंड उसकी लगातार रेमेडीज कैसे करनी है, कैसे लगातार ग्रोथ लेनी है, उसके लिए वर्षफल को समझना जरूरी होता है। जब हम लगन कुंडली की बात करते हैं तो बहुत सारे कंफ्यूजन हमारे दिमाग में रहते हैं कि हमारे कौन से प्लैनेट्स कहाँ पे हैं, कैसे उसको ठीक रखना है और उसके लिए करा क्या जाए। तो आज आपको एक एग्जाम्पल के थ्रू जो है समझाने का प्रयास करेंगे और जितने हमने पहले रूल्स करे हैं, चाहे मसनूही प्लैनेट का हो या आपका प्लैनेट के ट्रू फैक्ट्स का हो, उन सभी चीजों को कंसिडर करके इस कुंडली को एनालाइज करेंगे। तो इसे करने से आपको एक तो ये बात समझ में आ जाएगी कि चार्ट किस तरह से काम करता है, किस तरह की प्रॉब्लम क्रिएट होती है और फिर कैसे उसको ठीक रखना है। तो यहाँ पर सबसे पहले हमने एक चार्ट लिया है। इस चार्ट के अंदर अगर आप देखेंगे तो टॉरस लगन की कुंडली है, वृषभ लगन की कुंडली है, केतु फर्स्ट हाउस में है, बृहस्पति जुपिटर आपके सिक्स्थ हाउस में, राहु सेवेंथ हाउस में, चंद्रमा नाइन्थ हाउस, शुक्र सूर्य मंगल आपके नाइन्थ हाउस और शनि और बुध टेंथ हाउस। तो यहाँ पर सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे केतु से। अब केतु क्योंकि कुंडली के फर्स्ट हाउस में बैठा है, लगन लगन कुंडली का सबसे इंपॉर्टेंट हाउस है, वहां पर जो ग्रह बैठा है उस वक्त वो उस कुंडली का राजा है, तो उसको ठीक रखना सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि अगर वो ही खराब होगा, यानी कि राजा ही अगर खराब होगा, तो पूरी कुंडली के अंदर कितने भी अच्छे योग क्यों ना हो वो उसका फल नहीं दे पाएंगे। तो यहाँ पर केतु फर्स्ट हाउस, अब केतु जब फर्स्ट हाउस में है तो ऐसे में फर्स्ट हाउस काल पुरुष कुंडली के हिसाब से किसका है? मंगल और सूर्य। क्योंकि काल पुरुष कुंडली की जब हम बात करते हैं तो हमने यहाँ पर एक नंबर की राशि कंसिडर करनी होती है, जैसे कि पहले आपको सभी वीडियो में बताया है कि एक नंबर की राशि यहाँ पर मान के चलेंगे और उसके आगे सभी राशियों को कंसिडर करेंगे। तो फर्स्ट हाउस यानी कि एक नंबर की राशि, वहां के लॉर्ड कौन है? मंगल हैं, और एक नंबर के राशि में उच्च के कौन होते हैं? सूर्य। अब मंगल और सूर्य दोनों आपस में मित्र हैं और यहाँ पर फर्स्ट हाउस पे कंट्रोल करते हैं। केतु केतु जब आके फ़र्स्ट हाउस में बैठ जाएँगे तो केतु जो हैं वो आपका मंगल को कमज़ोर करेंगे। अब कुंडली में मंगल कहीं भी होगा तो यहाँ पर कमज़ोर हो जाएगा। केतु फ़र्स्ट हाउस में तो ऐसा जातक स्वभाव से जिद्दी होगा, गुस्से वाला होगा, क्योंकि मंगल कुंडली में खराब हो गया। अब मंगल कुंडली में खराब हो गया, दूसरा केतु फ़र्स्ट हाउस, गुस्सा जिद्दी स्वभाव, क्योंकि मंगल के साथ सूर्य भी है तो मंगल और सूर्य का कॉम्बिनेशन भी है। तो हमने ये देखना है कि लग्नेश बैठा कहाँ है। लग्नेश नाइन्थ हाउस में है, किसके साथ है? मंगल के साथ है और सूर्य के साथ है। सूर्य अग्निकारक, मंगल भी गर्म स्वभाव का ग्रह, दोनों जब मिल जाएँगे तो ज़्यादा अग्रेशन पैदा करेंगे। ऐसे में मून कुंडली में जहाँ होगा वहाँ खराब हो जाएगा। रूल क्या है? Surya plus Mangal is equal to bad moon. दूसरा, तो जातक का स्वभाव जिद्दी और गुस्से वाला होगा। जा केतु फ़र्स्ट हाउस के लिए आपको ट्रू फैक्ट्स की वीडियो में क्या बताया था कि ऐसे जातक के माथे या सिर पर कोई ना कोई चोट अवश्य लगती है, उसके माथे पर या आईब्रो के आसपास कोई ना कोई हल्का सा कट का निशान अवश्य देखने को मिल जाता है। अब आप अगर किसी के केतु फ़र्स्ट हाउस में देखेंगे तो समझ जाएँगे कि मंगल को चेक करना होगा कि यहाँ पर मंगल पीड़ित हो रहा है। दूसरा आपको चेक करना होगा कि इसके एज क्या है, क्योंकि अगर आप किसी बच्चे की कुंडली में चेक करेंगे तो आप कहेंगे इसको चोट लगी नहीं है, मगर आप किसी जब 40-45 साल के व्यक्ति की कुंडली में चेक करेंगे तो वहाँ पर उसको सिम्टम्स देखने को अवश्य मिल जाएँगे। अब केतु फ़र्स्ट हाउस तो गुस्सा, जिद्दी स्वभाव, माथे सिर पर कोई चोट लगेगी। ऐसा जातक अपने जन्म स्थान से दूर चला जाता है, यानी कि जहाँ इनका जन्म हुआ होता है, हॉस्पिटल की बात नहीं है, उस शहर में जो घर होता है वहाँ पे टिकता नहीं है, साल भर के अंदर ही अंदर ये वहाँ से शिफ्ट हो जाते हैं, कहीं ना कहीं चले जाते हैं। जब केतु फ़र्स्ट हाउस में होता है तो ऐसे जातक का जहाँ जन्म हुआ होता है, यानी कि जन्म स्थान की स्थिति ठीक नहीं रहती, समय के साथ वो घर या तो रहता नहीं है या उसकी कंडीशन खराब देखने को मिलती है। केतु <laughs> फ़र्स्ट हाउस में है, केतु की दृष्टि कहाँ पे आ रही है? फ़र्स्ट हाउस का जो आपको Lal Kitab के अकॉर्डिंग हमने दृष्टि के कॉन्सेप्ट की बात करी थी, तो उसके अकॉर्डिंग फ़र्स्ट हाउस का प्लैनेट सेवेंथ हाउस के प्लैनेट्स को अपनी हंड्रेड परसेंट की दृष्टि से देखता है। तो फ़र्स्ट हाउस से केतु की सेवेंथ हाउस में दृष्टि जाएगी तो केतु यहाँ पर आकर राहु के साथ मिल जाएगा। अब केतु प्लस राहु, केतु प्लस राहु का कॉम्बिनेशन सेवेंथ हाउस में, तो Rahu plus Ketu is equal to क्या होते हैं? शुक्र। क्योंकि जब हमने मसनूही प्लैनेट्स की बात करी थी तो वहां पर बताया था कि शुक्र के दो मसनूई प्लैनेट होते हैं, राहु और केतु। तो शुक्र कुंडली में कैसा है, कैसा रिजल्ट देगा, उसके लिए बहुत सारी चीजें होती हैं, क्योंकि कोई भी प्लैनेट कितना खराब है और कितना अच्छा है, ये सबसे इंपॉर्टेंट होता है समझना। तो उसके लिए उनके मसनूई प्लैनेट्स को भी कंसिडर करना होता है। तो केतु और राहु जब यहाँ पर सेवेंथ हाउस में मिल जाएंगे तो शुक्र यहाँ पर बन जाएगा, शुक्र सेवेंथ हाउस में बन जाएगा। तो ऐसे जातक, यानी कि सेवेंथ हाउस के शुक्र का रूल क्या है कि ऐसा जातक के विवाह के बाद उसका भाग्योदय अवश्य होता है। तीसरा, केतु फर्स्ट हाउस में जब होते हैं तो उसका रूल क्या था कि सूर्य कुंडली में कहीं भी है अब वो उच्च के परिणाम देगा। सूर्य कुंडली में कहीं भी है अब वो उच्च के स्थिति में आ जाएगा और अपने उच्च के परिणाम देगा। तो केतु सूर्य जो है वो कुंडली के अंदर अब मजबूत पोजीशन में आ गया, भाग्य भाव में बैठा है, तो भाग्य भाव की वृद्धि करेगा। कि सूर्य क्या है? पिता का कारक। सूर्य क्या है? पिता का कारक। तो यहां पर तेरह से पंद्रह, अब केतु की आयु क्या है? जब हमने पैंतीस साल चक्र की बात करी थी तो तेरह से पंद्रह वर्ष की जो आयु है वो केतु की बताई थी। केतु की आयु में यानी कि हर प्लैनेट्स अपना इफेक्ट कब देते हैं उसके लिए उनका अपना टाइम पीरियड है, वर्षफल है, इन सब चीजों को समझना जरूरी होता है। तो केतु की आयु तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु में जातक के पिता को ग्रोथ अवश्य मिली होगी। तो यहां पर फादर को ग्रोथ, तो यहां पर ऐसे जातक, ये एक चार्ट है, चेक किया हुआ है और ये सब घटनाएं उस व्यक्ति के साथ घट चुकी हैं। आपके साथ शेयर इसलिए किया जा रहा है ताकि आपको समझ में आए कि किस तरह से रूल काम करते हैं। तो केतु की आयु में, अब केतु की आयु तेरह से पंद्रह नहीं है, इसके अलावा और भी होती है, वो पैंतीस साल चक्र में जाके आप समझ सकते हैं। आगे जब डिटेल में बात करेंगे तो एक चार्ट पर हम दो घंटे दे लें, तीन घंटे दे लें, जितना मर्जी टाइम स्पेंड कर लें, मगर आज आपको थोड़ा सा इस तरीके से बता रहे हैं क्योंकि फर्स्ट आपका कुंडली का प्रेडिक्शन है तो आपको इजीली समझ में आए कि कैसे काम करेंगी चीजें। तो केतु फर्स्ट हाउस, सूर्य स्ट्रॉन्ग, तेरह से पंद्रह वर्ष की आयु में जातक के फादर को ग्रोथ। बृहस्पति सिक्स्थ हाउस, अब बृहस्पति सिक्स्थ हाउस, जब बृहस्पति की हमने बात करी थी तो नॉर्मली आपको पता है कि बृहस्पति के कौन से घर खराब माने गए हैं, सिक्स्थ हाउस, सेवेंथ हाउस और टेंथ हाउस। इन घरों में बृहस्पति को शुभ नहीं माना गया है। अब सिक्स्थ हाउस के बृहस्पति के लिए क्या कहा गया है कि अगर इस बृहस्पति को ठीक कर लिया जाए, इस बृहस्पति को ठीक कर लिया जाए तो सोने की चांदी में खाना परोसे, यानी कि ऐसे जातक की सभी इच्छाओं की पूर्ति जीवन में हो जाती है, या आप इसको ऐसे कहें कि जो चाहेगा उसको वो चीजें आसानी से मिल जाएंगी। बृहस्पति सिक्स्थ हाउस, ऐसा जातक जो होते हैं वो नॉर्मली बहुत ज्यादा वर्किंग करना पसंद नहीं करते, आरामदायक जिंदगी पसंद करते हैं, आराम से सब कुछ इनको मिल जाए, ये इस तरह के प्रोफेशन को चूज करना है, इस तरह की चीजों को पसंद करते हैं। अब बृहस्पति सिक्स्थ हाउस ऐसे जातक के जीवन में एक बार बदनामगी अवश्य होती है, क्योंकि बृहस्पति क्या है, हमारी इज्जत और शोहरत। तो जातक के जीवन में एक बार बदनामगी अवश्य होगी। अब क्यों होगी? क्योंकि आपको पता है कि कालपुरुष कुंडली के हिसाब से यहाँ छह नंबर की राशि आती है। जब छह नंबर की राशि आती है तो बृहस्पति छह नंबर के यानी कि सिक्स्थ हाउस के जो कारक हैं वो कौन है? केतु। इसके लॉर्ड कौन है? मरकरी। मरकरी एनिमी है किसका? जुपिटर का। इसलिए बृहस्पति को यहां पर अच्छा नहीं माना गया है। मगर बृहस्पति यहां पर अच्छा फल कब देगा या इसको हमने अच्छा कैसे कर लेना है? केतु कुंडली में कहीं भी हो उसको स्ट्रॉन्ग कर लें, क्योंकि यहां पर दो चीजें काम करेंगी, कारक और मालिक। अब मालिक से तो दुश्मनी है, मगर केतु क्या है? बृहस्पति का चेला, फ्लावर, यानी कि बृहस्पति गुरु है तो केतु चेला है। बृहस्पति कुंडली में जैसा होगा केतु वैसे रिजल्ट देगा। अब यहां पर इस बृहस्पति को ठीक रखने के लिए आपको कुंडली में केतु कहीं भी हो उसकी रेमेडी करनी होगी। केतु फर्स्ट हाउस में हो तो उसके लिए क्या कहा गया है कि दरवेश सेवा से मदद खुदा मिल, खुदा ही मिले। अब दरवेश क्या है? कुत्ता, यानी कुत्तों की सेवा से ऐसे जातक को ईश्वर की मदद प्राप्त होती है। तो बृहस्पति ऑटोमेटिक रिजल्ट अच्छे देगा जब हम केतु को ठीक कर लेंगे। केतु को ठीक करने का यानी कि बर्थ चार्ट का रूल कि हमेशा डॉग्स की सेवा करे, मगर डॉग पालना नहीं है क्योंकि राहु सेवेंथ हाउस में है, इसलिए डॉग पालना नहीं है, कुत्तों की सेवा करनी है जो गली के कुत्ते हैं। बृहस्पति सिक्स्थ हाउस ऐसे जातक को बार-बार अपने काम बदलने की आदत होती है, यानी कि चेंजिंग कैरियर। इनका मन किसी कार्य में लगातार टिकता नहीं है, क्योंकि इनको हमेशा कुछ ना कुछ ज्यादा चाहिए होता है, आराम से चाहिए होता है। जहां इन्हें मेहनत करनी पड़ी वहीं से ये काम अच्छा नहीं है, कोई दूसरे की तरफ प्लान करते हैं। तीसरा, बृहस्पति सिक्स्थ हाउस ऐसे जातक के फैमिली में किसी न किसी को हार्ट अटैक डेफिनेटली आता है, दादा या पिता। दूसरा, बृहस्पति सिक्स्थ हाउस जब होता है तो यहां पर हमें मरकरी को भी कंसिडर करना होता है, क्योंकि कोई प्लेनेट जब किसी भी हाउस में बैठा हो तो उसके मालिक और कारक दोनों को अगर शुभ कर लिया जाए तो उस हाउस के रिजल्ट ऑटोमेटिक अच्छे हो जाएंगे। वहां पे जो प्लेनेट बैठा है वो ऑटोमेटिक अच्छे रिजल्ट देना स्टार्ट कर देगा। अब बात करते हैं राहु की। तो राहु सेवेंथ हाउस में है, राहु सेवेंथ हाउस में होता है तो यहाँ पर जातक का अपने लाइफ पार्टनर के साथ झगड़े की स्थिति बनी रहती है, झगड़ा होता रहता है। जातक का पैसा अपने यार दोस्तों पे ज्यादा खर्च होता है। ऐसा जातक जिसके राहु सेवेंथ हाउस में हो अपना कैरियर जॉब से स्टार्ट करेगा and finally shift into the business, यानी कि बिजनेस ही करेंगे जीवन में। दूसरा, ऐसे जातक को अपने ससुराल वालों के साथ मिलकर कोई काम नहीं करना चाहिए। तीसरा, घर में डॉग नहीं पालना चाहिए। दूसरा, राहु सेवेंथ हाउस में है तो सेवेंथ हाउस कालपुरुष कुंडली के हिसाब से किसका है? मरकरी और वीनस। मरकरी इस घर के कारक हैं और शुक्र मालिक हैं। तो यहाँ पर क्योंकि ये मरकरी का तो फ्रेंड है और शुक्र का क्या है? एनिमी। तो राहु सेवेंथ हाउस शुक्र को खराब करेगा, मरकरी को अच्छा करेगा, क्योंकि अपने फ्रेंड को सपोर्ट करेगा और अपने एनिमी को डिस्ट्रॉय करेगा। तो कुंडली के अंदर इसने मरकरी को सपोर्ट कर दिया, मरकरी शुभ हो गया और राहु जो है और शुक्र जो है वो खराब हो गया। अब एक बात समझिएगा, राहु सेवेंथ हाउस ने दो काम किए, मरकरी को अच्छा कर दिया। अब मरकरी को जब अच्छा कर दिया तो जुपिटर कहाँ बैठ गया? सिक्स्थ हाउस में। सिक्स्थ हाउस में जुपिटर क्या कहा था कि जिस हाउस में कोई प्लेनेट हो उसके मालिक और कारक दोनों अगर अच्छी स्थिति में हो तो वो प्लेनेट अच्छा रिजल्ट देगा। तो बृहस्पति ठीक पोजीशन में आ गया क्योंकि मरकरी अच्छा हो गया। ऐसा जातक भाग्यशाली होगा, अच्छे घर में इसकी पैदाइश हुई होगी और ऐसा जातक जीवन में जो चाहेगा उसकी इच्छाओं की पूर्ति होती रहेगी। इस बृहस्पति को और शुभ करने के लिए हमें इसकी रेमेडी को लगातार करते रहने से और ज्यादा जीवन में ग्रोथ मिलेगी। चंद्रमा की रेमेडी लगातार करनी पड़ेगी, चंद्रमा कुंडली में यहाँ खराब हो गया। बात करते हैं मून की। मून एट्थ हाउस में है। अब आठवें घर का मून नॉर्मली शुभ नहीं माना जाता। क्या है? Break in education, mother health issue. अब यहाँ पर ऐसे जातक के लिए कहा गया है कि आठवें घर में अगर चंद्रमा हो तो जातक की या तो मदर के हेल्थ इशू रहेंगे या उसकी पढ़ाई ठीक चलेगी। दोनों में से अगर पढ़ाई अच्छी चल रही है तो ऐसे जातक के मदर के हेल्थ इशू बने रहेंगे। पढ़ाई में अगर ब्रेक आ रहा है तो हेल्थ इशू मदर के कहीं ना कहीं ठीक रहेंगे। अब उनके अपने चार्ट में इशू तो बात एक अलग है। घर में या जेब में ऐसे जातक के पास कोई ना कोई फॉरेन करेंसी अवश्य देखने को मिलेगी। ऐसा जातक नौकरी में या व्यापार में जैसे भी करे तो अंडर टेबल यानी कि रिश्वत वगैरह काफी ले लेते हैं। दूसरा, ऐसे जातक की break in education, change of subject. अब आठवें घर का चंद्रमा break in education, change of subject कब देगा? 24 वर्ष की आयु। काल जब 35 साल चक्र की बात करते हैं तो यहाँ पर 24 वर्ष की जो आयु है वो चंद्रमा की बताई गई है। जब 23 पूरे होंगे, 24वां स्टार्ट होगा, उस साल या तो इसके एजुकेशन में कोई ब्रेक आएगा या इसका सब्जेक्ट चेंज होगा। इस जातक का सब्जेक्ट चेंज हुआ, इसने उससे पहले ग्रेजुएशन किसी और सब्जेक्ट से करी, देन फिर ये किसी और ट्रैक पे चला गया, यानी कि डिफरेंट लाइन करी। और इसके बाद मून 9 नंबर के साइन में है। अब एट्थ हाउस में मून है, 9 नंबर के साइन में है। चंद्रमा 9 नंबर के साइन में हो या नाइन्थ हाउस में हो, नाइन्थ हाउस कौन सा हो गया? भाग्य भाव। 9 नंबर के साइन में या नाइन्थ हाउस, ऐसा व्यक्ति अपनी 24 वर्ष की आयु के बाद जो भी पढ़ाई करेगा, किसी भी फील्ड में करे, वो उसका अर्निंग हैंड जरूर बनेगी। यानी कि जातक की पढ़ाई 24 वर्ष की आयु के बाद की गई पढ़ाई से कमाई अवश्य होगी। तो इस व्यक्ति ने अपनी 24 वर्ष की आयु के बाद जो पढ़ाई करी वो ही इसका कैरियर बन गया।
अब मून एट्थ हाउस में है और नाइन नंबर के साइन में है। एट्थ हाउस ऑकल्ट साइंस का है, जैसे एस्ट्रोलॉजी या गुप्त विद्याओं का। नाइन नंबर का साइन क्या है? धार्मिकता, स्पेशलिटी, क्योंकि भाग्य भाव है बृहस्पति का है। तो ऐसे, और मून क्या है? मदर। तो जातक की मदर, जातक की 24 वर्ष की आयु के बाद इस तरह की चीजों में अपना इंटरेस्ट उसका बनेगा। तो यहाँ पर ऐसा हुआ कि जातक की मदर जो है वो 24 वर्ष की आयु के बाद थोड़ा सा धार्मिकता की तरफ ज्यादा बढ़ गई, तीर्थ स्थान की यात्राएं ज्यादा करने लगी, ज्योतिष में इंटरेस्ट रखने लगी, ज्योतिष सीखने लगी। तो ये सारे काम ऐसे जातक के साथ हुए। अब बात करते हैं सूर्य, शुक्र और मंगल। शुक्र, सूर्य, मंगल। अब शुक्र नाइन्थ हाउस में नॉर्मली आपको पता है कि अच्छा नहीं होता। शुक्र नाइन्थ हाउस मंगल कुंडली में खराब हो जाता है, जबरदस्त मंगल बद बन जाता है। मंगल बद मीन्स यानी कि जातक गुस्से वाला। वैसे भी मंगल जो है वो सूर्य के साथ बैठा है, तो यहाँ पर मंगल खराब हो गया। अब यहाँ पर आपको एक चीज नोट करनी पड़ेगी कि कोई प्लेनेट खराब भी हो रहा है, अच्छा भी हो रहा है, कैसे हो रहा है, इस बात को समझना होगा। केतु फर्स्ट हाउस मंगल खराब, शुक्र नाइन्थ हाउस मंगल खराब, मगर चंद्रमा एट्थ हाउस। अब चंद्रमा का ये रूल है, first house, third house, eighth house, इनमें अगर चंद्रमा प्लेस्ड हैं तो मंगल को सपोर्ट करेंगे, क्योंकि फर्स्ट हाउस कालपुरुष कुंडली के हिसाब से एक नंबर की राशि मंगल का है। मंगल के यहाँ चंद्रमा जाके बैठ जाएंगे या मंगल पर दृष्टि डाल देंगे या मंगल के साथ बैठ जाएंगे तो मंगल कुंडली में अच्छा हो जाएगा, चाहे किसी भी रूल से कितना भी खराब क्यों ना हो रहा हो। इसी तरह थर्ड हाउस किसका है? मंगल का। बेशक राशि मिथुन आती है मगर है मंगल का, क्योंकि साहस पराक्रम का है और कारक भी मंगल है। तो थर्ड हाउस में चंद्रमा बैठ जाएंगे तो मंगल अच्छा हो जाएगा। एट्थ हाउस भी मंगल का है क्योंकि आठ नंबर की राशि आती है, तो यहाँ पर मंग चंद्रमा एट्थ हाउस मंगल को ठीक कर देंगे। मंगल टेन नंबर के साइन में है, मंगल टेन नंबर के साइन में है, यानी अपनी उच्च की स्थिति में है। अब आप सोच रहे होंगे कि आप Lal Kitab के अकॉर्डिंग बात कर रहे हैं और राशियों को भी इसमें इन्वॉल्व कर रहे हैं। देखिए यही तो मजेदारी है कि जब आप दोनों कॉम्बिनेशन को लेके चलेंगे तो आपकी एक्यूरेसी बहुत ज्यादा बढ़ जाएगी, क्योंकि वैदिक का ही पार्ट है जितने भी एस्ट्रोलॉजी के पैटर्न है, मगर Lal Kitab जो है बड़ी एक्यूरेट वे में प्रेडिक्शन देती है और साथ ही रेमेडी प्रोवाइड करा दी है। That is the importance of Lal Kitab. तो यहाँ पर Lal Kitab के अकॉर्डिंग जो है मंगल नाइन नंबर के साइन में है, मगर दस नंबर की राशि में है, उच्च की स्थिति में है। चंद्रमा ने प्रोटेक्ट कर दिया, बेशक चाहे केतु ने खराब कर रहा था। दूसरा प्रोटेक्शन इन्हें कहां से मिला? सूर्य से। सूर्य इनके मित्र हैं, ग्रहों के राजा हैं, और सूर्य कुंडली में अब स्ट्रॉन्ग पोजीशन में अपनी उच्च की अवस्था में, क्योंकि केतु ने सूर्य को उच्च का कर दिया। अब उच्च के सूर्य मंगल के साथ बैठ गए तो मंगल हो गया पावरफुल।
मंगल नाइन्थ हाउस, नाइन्थ हाउस किसका है? हमारा पिता का, क्योंकि हाउस को भी तो देखते हैं कि कौन सा हाउस किस चीज का कारक है। नाइन्थ हाउस किसका है? पिता का। मंगल क्या है? प्रॉपर्टी। पिता, जातक के पिता के पास प्रॉपर्टी काफी होगी, तो इस बच्चे के पिता के पास काफी ज्यादा प्रॉपर्टी पाई गई। दूसरा, मंगल टेंथ हाउस, टेन नंबर के साइन में हो या टेंथ हाउस में हो, दोनों ही कंडीशन में जातक के कैरियर में चेंज ज्यादा आते हैं, कम से कम तीन बार चेंज अवश्य आते हैं। तो यहाँ पर जातक के कैरियर में नहीं आएंगे, क्योंकि मंगल कहाँ बैठा है? पिता के भाव में, तो पिता के कैरियर में एक से ज्यादा बार चेंज देखने को मिलेंगे, तो वो मिले। साथ ही मंगल के साथ शुक्र हैं और सूर्य के साथ शुक्र हैं, शुक्र यहां पर फंस गए, क्योंकि सूर्य के साथ शुक्र जब बैठ जाते हैं तो शुक्र पीड़ित हो जाते हैं। शुक्र नाइन्थ हाउस में ऑटोमेटिकली अच्छे नहीं माने जाते। अब शुक्र यहां पर कुंडली में थोड़ा सा खराब हो गया। तो दूसरा, शुक्र के खराब होने के कारण क्या क्या है, इस बात को समझिए। नंबर एक, राहु, राहु सेवेंथ हाउस, तो आपको बताया था कि बुध को अच्छा करेगा, शुक्र को खराब करेगा। बृहस्पति सिक्स्थ हाउस में है, मगर राशि कौन सी है? सात नंबर की, सात नंबर की राशि तुला राशि शुक्र की राशि है, तो शुक्र को खराब करेगा, क्योंकि Jupiter is the enemy of Venus. तो शुक्र अब राहु से भी खराब हो रहा है, बृहस्पति से भी खराब हो रहा है, तीसरा सूर्य से भी खराब हो रहा है। अब तीन और अपने अपने खुद के प्लेसमेंट से खराब हो रहा है, तो तीन चार वजह से शुक्र खराब हो रहा है। मगर मगर शुक्र फिर भी बच जाएगा। क्यों बचेगा? क्योंकि Ketu placed in first number sign in sorry first house in second number sign. तो ये जो आपको मैं रूल बता रहा हूं, ये रूल भी आप नोट करते रहिएगा, आपको काफी हेल्प करेंगे अपने चार्ट देखने में। केतु कुंडली में सेकंड हाउस में हो या दो नंबर की राशि में हो, शुक्र कुंडली में कहीं भी हो, कितना भी खराब हो, उसको प्रोटेक्ट अवश्य करेंगे, उसको हेल्प अवश्य करेंगे, उसको अच्छा अवश्य करेंगे। शुक्र के साथ मंगल है और शुक्र के साथ क्या है? सूर्य। अब शुक्र क्या है? हमारा लाइफ पार्टनर। शुक्र नाइन्थ हाउस, लाइफ पार्टनर थोड़ा चिड़चिड़े स्वभाव का होगा। शुक्र टेन नंबर के साइन में है या टेंथ हाउस में हो तो लाइफ पार्टनर वर्किंग होगा, कोई ना कोई काम करने वाला होगा, या तो घर से काम करेगा या जॉब करेगा। शुक्र टेंथ हाउस या टेन नंबर के साइन में हो तो life partner after marriage healthy हो जाएगा। शुक्र नाइन्थ हाउस जातक की पत्नी का कोई ना कोई ऑपरेशन सर्जरी जरूर होगी। शुक्र नाइन्थ हाउस जातक की पत्नी की बीमारी पर पैसा कुछ ना कुछ खर्च होता रहेगा।
शुक्र लाइफ पार्टनर, सूर्य क्या है? ईगो। तो life partner will be egoistic, aggressive. शुक्र मंगल के साथ है, मंगल अग्निकारक ग्रह है, सूर्य भी अग्निकारक ग्रह है, शुक्र क्या है? मैरिड लाइफ। तो मैरिड लाइफ के अंदर झगड़े, पति पत्नी में झगड़े की स्थिति, वैसे भी मंगल की राशि भी आठ नंबर यहाँ पे आई हुई है, तो यानी जातक की शुक्र मंगल का कॉम्बिनेशन लव मैरिज के योग बने हुए हैं, लव मैरिज करेगा। जातक की पति पत्नी के बीच में आपस में मतभेद की स्थिति रहेगी, झगड़ा, लड़की भी गुस्से वाली, थोड़ा चिड़चिड़ी, लाइफ पार्टनर भी, तो ये सारी के सारी स्थिति, तो कुल मिला के थोड़ा सा मैरिड लाइफ में ट्रबल अवश्य दिखाई दे रही है। मगर अगर हम इसका कंक्लूजन निकालें मैरिड लाइफ का, तो यहाँ पर राहु सेवेंथ हाउस में तलाक भी कराता है। तो ऐसा जातक अगर अपने बर्थ चार्ट के अकॉर्डिंग टाइम रहते कुछ रेमेडीज फॉलो कर ले, जैसे राहु सेवेंथ हाउस के लिए आपको राहु सेवेंथ हाउस के वीडियो में बता रखा है कि क्या रेमेडी वहां करनी है, वो रेमेडी परफॉर्म कर ले। साथ ही वर्षफल के अनुसार शुक्र की रेमेडी करता चला जाए तो यहाँ पर वो अपने मैरिड लाइफ को हेल्दी भी रख सकता है और साथ ही तलाक की स्थिति से उसका बचाव भी निश्चित तौर पर हो सकता है। शुक्र की जो एज है वो हमने जैसे पैंतीस साल चक्र में बात करी, क्या है? पच्चीस साल, पच्चीस साल। अब पच्चीसवां साल जब शुक्र स्टार्ट होगा, देन ऐसे जातक का शुक्र एक्टिवेट होगा, क्या होगा? ऐसे जातक की कोई ना कोई गर्लफ्रेंड उस साल अवश्य बनेगी, तो इसकी बनी। अब टेंथ हाउस क्या है? कैरियर। तो कहां बनेगी? उसके कैरियर में, यानी कि जहां वो वर्किंग करता होगा। साथ ही आपका सूर्य कहां बैठा है? नाइन्थ हाउस। नाइन्थ हाउस किसका है? पिता का। सूर्य उच्च का हो गया। सूर्य की पैंतीस साल चक्र के हिसाब से आयु क्या है? बाईस साल। बाईसवें साल में यानी इक्कीस कंप्लीट होगा, बाईसवें साल में जातक के पिता का प्रमोशन या कोई ना कोई तरक्की अवश्य होगी, वो हुई। तो यहाँ पर आपने इन बातों से ये समझा कि एस्ट्रोलॉजी किस तरह काम करती है। टेंथ हाउस की बात करें, टेंथ हाउस is excellent. Shani और बुध का कॉम्बिनेशन है, that is Raj yoga. Career बहुत अच्छा होगा क्योंकि कैरियर हाउस में है। शनि टेंथ हाउस में है और मरकरी है, मरकरी ऑटोमेटिक अच्छा है क्योंकि वो आपको रूल बताया था कि राहु ने मरकरी को अच्छा कर दिया। वैसे भी शनि और मरकरी का कॉम्बिनेशन अच्छा है, तो ऐसा जातक कंसल्टेंसी के कामों से विशेष लाभ प्राप्त कर सकता है। साथ ही बृहस्पति, क्योंकि शनि भी है टेंथ हाउस में, तो बृहस्पति के कामों से भी विशेष लाभ प्राप्त कर सकता है।
सूर्य और शुक्र is equal to Jupiter हो जाते हैं, मसनूई प्लांट का रूल है, तो यहाँ पर बृहस्पति को भी हम काउंट करके चलेंगे। बृहस्पति नाइन्थ हाउस, तो जातक will be lucky. ऐसा जातक जो है वो ओबीडियंट होगा और बहुत ज्यादा भाग्यशाली होगा। तो ये बच्चा जो है एक अच्छे खासे संपन्न परिवार में हुआ और सब कुछ उसको मिलता चला गया। मगर यहाँ पर थोड़ा सा इसके रिलेशनशिप चैलेंजेस डेफिनेटली देखने को मिलेंगे। स्वभाव जिद्दी होगा, जिद्दी स्वभाव के कारण ऐसा बच्चा जो है जीवन में नुकसान उठाता है। तो यहाँ पर हमें करना क्या है, इस केतु के अकॉर्डिंग ठीक कैसे रखना है, डॉग्स की सेवा करनी है, एक लाल रंग का रुमाल रख ले। दूसरा, सिक्स हाउस के जुपिटर के लिए अपने लेफ्ट हैंड की लिटिल फिंगर में एक रिंग डाल ले गोल्ड की। मून की रेमेडी हमेशा वर्ष फल के अनुसार करता रहे, जुपिटर की रेमेडी हमेशा वर्ष फल के अनुसार करता रहे। तो कुछ रेमेडीज, 48 साल की उम्र से पहले मकान ना बनाए, Shani tenth house rule, Shani 11 number के साइन में है, तो ऐसे जातक अपने लाइफ पार्टनर के प्रति थोड़ा असंतुष्टि की भावना रखते हैं। ऐसा जातक कि मित्र अच्छे नहीं होते, जीवन में धोखा देते हैं, जिसको ये पैसे दे देते हैं उससे पैसे जल्दी से वापस नहीं आते। तो यहाँ पर ऐसे जातक को अपने शनि को अच्छा रखने के लिए कभी भी, शनि क्या है, शराब, तो किसी को शराब का दान नहीं करना चाहिए, लिकर आदि गिफ्ट नहीं करनी चाहिए, कॉकटेल पार्टी नहीं देनी चाहिए। तो ये सारी बातें आपको पहले बताई हुई है, तो इन सब बातों को जोड़ना कैसे है, आज हमने इसकी बात करी। अब आप कहेंगे कि आपको हमने बहुत सारी जो हॉरोस्कोप की डिटेल है शेयर की थी और लास्ट वीडियो के कमेंट सेक्शन में, तो उसके बारे में आपने बात नहीं करी, तो निश्चिंत रहिए। लास्ट वीडियो में जो आप लोगों ने कमेंट्स किए थे उसमें जो डेट ऑफ बर्थ शेयर की थी और आज की वीडियो में जितने भी डेट ऑफ बर्थ वगैरह शेयर की जाएंगी उसमें हम कोशिश करेंगे मैक्सिमम से मैक्सिमम जितने भी ले सकते होंगे। नेक्स्ट वीडियो में इतना डिटेल में बात नहीं करेंगे, इतना डिटेल में बात नहीं करेंगे, क्योंकि इतनी डिटेल में बात करेंगे तो फिर एक चार्ट ही मुश्किल से हो पाएगा। मेरा प्रयास क्या है कि ठीक है, हमें चीज़ों को समझना जरूरी है कि भाई ठीक है क्या खराब है, क्या ठीक है और क्या प्रॉब्लम आएगी उसको कहे। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ क्या है, रेमेडीज। मेरा जो कॉन्सेप्ट है एस्ट्रोलॉजी के अंदर वो ये है कि भैया चीज़ों को ठीक कैसे करना है। आप डॉक्टर के पास चले गए, उन्होंने ठीक है नब्ज देख के सब बता दिया, ये ऐसा है वैसा है, यहाँ दर्द है वहाँ दर्द है, ये है फलाना है। मैं ठीक है डॉक्टर साहब दवाई तो बताओ, क्या दवाई तो है नहीं, तो फिर क्या फायदा हुआ। तो finally we need to understand how to perform the remedy, and the remedy is very powerful and the very smaller.
There is no need of any पूजा पाठ, माला जपना अपना कुछ नहीं। सिंपल सी रेमेडी है, अपनी लाइफस्टाइल को जिए, उन सिंपल सिंपल रेमेडीज को परफॉर्म करें, चीज़ों को ध्यान से समझें। नॉर्मली अगर हम समय रहते अपनी हॉरोस्कोप को समझ लेते हैं तो निश्चित तौर पर, अब आप एक बात समझ रहे हैं कि बच्चे के चार्ट से उसके पिता पे का इम्पैक्ट किया, उसकी मदर पे का इम्पैक्ट किया, उसकी वाइफ पे का इम्पैक्ट किया। यानी कि वाइफ जो भी आएगी पहले ठीक होगी, शादी के बाद उसके हेल्थ इशू लगे रहेंगे, पिता का प्रमोशन हो गया। एक बच्चा पैदा होने से उसके पूरे खानदान पे इफेक्ट आ जाता है, मामा, चाचा, ताऊ, दादी वगैरह सब पे इफेक्ट आ जाता है। तो आप इस बात को समझिए कि एक चार्ट कितनी ज्यादा स्ट्रेंथ रखता है। तो आज हमने इसको समझा और नेक्स्ट वीडियो के अंदर हम सिंपली क्या करेंगे, आप लोगों के चार्ट लेंगे, उन चार्ट के अकॉर्डिंग आपको क्या प्रिकॉशन, क्या रेमेडी फॉलो करनी है, मेन मेन उसकी बात करेंगे, ताकि आपको जो है चीजों को ठीक रखने में मदद मिले और लाइफ को आप इजीली इंजॉय कर सकें। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।